हेलो जी, कैसे हैं आप लोग? Welcome to the week one of the weekly LeetCode challenge of edslash. I hope आपने edslash की वेबसाइट पे इसके लिए रजिस्टर कर दिया होगा। अगर अभी तक नहीं करा है तो जल्दी से कर लो, आपकी प्रोग्रेस को ट्रैक करने में ये हमारी हेल्प करेगा। तो चलो सोल्यूशन की तरफ बढ़ते हैं।
हाँ जी, तो हम अपने वीक वन के फिफ्टींथ क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। चलिए, हमारा क्वेश्चन है maximum number of vowels in a substring of given length. तो ये क्वेश्चन कैसे होगा? देखो, पहले आप एक क्वेश्चन कर चुके हो जिसमें maximum नंबर ऑफ vowels निकालने थे किसी भी string में। यहाँ पे क्या है कि आपको substring की ना एक length दी हुई है, आपको ऐसा निकालना है कि आपको बहुत सारी substrings बनानी है उस length की जो length आपको दी हुई है, और ये बताना है कि किसी भी इन substrings में से सबसे ज़्यादा vowels किस substring में आ सकते हैं। ठीक है, given a string S and an integer k, return the maximum number of vowel letters in any substring of S with length k. Vowel letters in English are A, E, I, O, U, ये तो हमें पता है। ठीक है, तो करना कैसे है? सबसे पहले तो एक काम करते हैं, एक ना काउंटी बना लेते हैं, क्योंकि हमें vowels काउंट करने हैं तो हमें एक वेरिएबल की ज़रूरत तो पड़ेगी। शुरू में वो ज़ीरो होगा क्योंकि एक भी वॉवल नहीं मिला है अभी तक, क्योंकि हमने कुछ शुरू ही नहीं करा है। और एक string बना लेते हैं vowels की। ठीक है, और इस string में क्या पड़ा होगा? इस string में सारे vowels पड़ेंगे, ए ई आई ओ यू। यहाँ पे कैपिटल का जिक्र नहीं है तो हम कैपिटल इसमें नहीं बनाएंगे, अगर जिक्र होता तो हम कैपिटल भी बना लेते। इसके बाद क्या करते हैं, हमको स्लाइडिंग विंडो वाला कॉन्सेप्ट यहाँ पे यूज़ करना है। ठीक है, स्लाइडिंग विंडो वाला कॉन्सेप्ट कैसे यूज़ होगा? उसने कहा maximum substring की जो length है ना वो के है, तो एक काम करते हैं कि शुरू से लेकर शुरू से लेकर और के तक, यानी कि अगर मैं एक एग्जांपल दूं तो आपके पास A B C triple I D E F, आपके पास है A B C triple I D E F, आपके पास ये एक string है। ठीक है, वो कह रहा है कि K is equals to three है, के इक्वल्स टू थ्री, यानी कि आपको तीन length की substring बनानी है हर बार। ठीक है, इतनी बात हमें समझ आ गई। अब क्या करते हैं, मैं ना शुरू से लेकर और यहाँ तक इन तीन, मतलब k is equals to, यानी तो k is equals to three है, तो यानी कि तीन कैरेक्टर्स के कैरेक्टर्स की एक substring शुरू में एनालाइज कर लेता हूँ। ठीक है, के substring के एनालाइज कर ली और मैंने ना यहाँ पे vowels का काउंट निकाल लिया। vowels का काउंट यहाँ पे क्या है, वन। ठीक है, काउंट निकाल लिया वन vowels का। उसके बाद मैं क्या कर रहा हूँ, जैसे हम स्लाइडिंग विंडो यूजुअली करते हैं, एक स्टेप यहाँ से बढ़ाया और एक स्टेप यहाँ से कम कर लिया। ठीक है, तो अब क्या हुआ, यहाँ से ए रिमूव हो गया और यहाँ पे आई ऐड हो गया। इतनी बात हमें समझ आ गई। इस केस में मैं क्या करूँगा कि अगर हम जिसको रिमूव कर रहे हैं, हमारा ए, अगर हम जिसको रिमूव कर रहे हैं वो कोई वॉवल है, हम जिसको रिमूव कर रहे हैं अगर वो कोई वॉवल है तो मेरा एक वॉवल का काउंट कम हो गया क्योंकि हमने उसको रिमूव कर दिया है। और हम जिसको ऐड कर रहे हैं वो कोई वॉवल है तो मेरा काउंट इंक्रीज हो गया क्योंकि हम वॉवल ऐड कर रहे हैं। और लगे हाथ कंपेयर कर लो कि अभी तक जितने maximum vowels मिले हैं या तो वही maximum है या फिर अभी तक का लेटेस्ट जो काउंट आया वो maximum है। इन दोनों में से अगर जो भी maximum है वो असाइन कर दो, ठीक है। सिंपल सा फॉर्मूला हमको इसी तरीके से चलाना है, ठीक है। तो एक काम करते हैं, सबसे पहले तो शुरू के के लोगों पे आइटरेट कर लेते हैं। तो मैंने कहा for int i is equals to zero, i less than k, i plus plus, ठीक है। करना क्या है, हमने चेक करना है कि अगर मेरे को vowels वाली string में क्या मिल जाए, एस ऑफ आई, अगर वो मिल जाए यानी कि वो not equal to no position हो, not equal to no position यानी कि नो पोजीशन के इक्वल ना हो, यानी कि उसके पास कोई पोजीशन हो। अगर कोई पोजीशन हो तो काउंट प्लस प्लस कर दे, ठीक है। कब तक चले, के टाइम्स, यानी कि के लोगों तक आइटरेट करे। जब के लोग आइटरेट हो जाएं तो एक इंट मैक्स बनाइए और उसको क्या असाइन कर देते हैं हम, अभी तक का काउंट कि अभी तक जो हमें मिले हैं ना vowels अभी तक के लिए वो maximum है, ठीक है। उसके बाद हम क्या करें, हम बची हुई array पे आइटरेट करते हैं। तो int i is equals to k से शुरू कर लें अब, क्योंकि हमने लेस देन के तक तो चला ही लिया था, तो अब के से शुरू कर लेते हैं। I is equals to k, i less than कहाँ तक चलना है हमको, एस डॉट length तक, string की length तक, आई प्लस प्लस, ठीक है। और क्या करें कि अगर जो हमने अभी कंडीशन लिखी थी, अगर आपको vowels में क्या मिल जाए, एस ऑफ आई मिल जाए, अगर आपको vowels में एस ऑफ आई मिल जाए यानी कि vowels में S of I is not equal to string no position, अगर ऐसा हो जाए तो आपको क्या करना है, आपको काउंट आगे बढ़ा देना है, ठीक है जी। और एक मैं यहाँ पे इंटीजर ले लेता हूँ, int j is equals to zero. मैं कह रहा हूँ कि इफ़ आपको Vowels dot find S of J मिल जाए not equal to string N P O S, अगर आपको जे मिल जाए तो काउंट माइनस माइनस हो जाए। जे मैंने ज़ीरो पे क्यों रखा है? क्योंकि ज़ीरो से लेकर के जितनी हमारी सब string थी शुरुआत में, ठीक है। तो ज़ीरो से शुरू कर लो, देख लो अगर इस समय ज़ीरो पे अगर कोई वॉवल रखा हुआ है तो उसको हटाना तो है ही हमें, क्योंकि एक स्टेप आगे बढ़ना है, हमको के साइज़ की विंडो लेके चलनी है और एक स्टेप आगे बढ़ना है। तो मैंने कहा कि जे अगर मैं एक्सप्लेन करना चाहूँ तो मैंने जे को जब मैंने ये वाली मैंने ये वाली विंडो जब आइटरेट कर ली थी तो मैंने जे को इस जगह रख दिया और मैंने आई को शुरू कराया इस जगह से। और जब मैं आई को यूटिलाइज़ करूँगा तो मैं जे को हटाऊँगा भी तो सही, और इस लगे हाथ जे को आगे भी तो बढ़ाऊँगा, राइट। तो जब मैं आगे बढ़ा रहा हूँ तो मैं ये तो चेक कर लूँ कि जो पहले जे रखा हुआ था अगर वो वोवल है तो काउंट को एक माइनस भी तो करना है। समझ गए आप मेरी बात? क्योंकि हमारी अब वाली के में वो गिनती में नहीं आ रहा, तो अगर वो वोवल है तो हमको एक माइनस भी करना है। और इसके बाद क्या करना है? कुछ नहीं, जे को आगे बढ़ाना है, आई तो लूप के साथ आगे बढ़ेगा ही, जे को आगे बढ़ाना है, जे आगे बढ़ा दिया जी। उसके बाद क्या करना है, मैंने यहाँ पे बताया था कि मैक्स को कंपेयर कर लो जी, ठीक है। मैक्स को कंपेयर कैसे करें, जिस तरीके से लिखा है बस उसी तरीके से कंपेयर कर लेंगे ना। Max is equal to max of या तो वो खुद या फिर काउंट अभी तक जो मिला है, ठीक है। इतनी बात समझ में आ रही है। अब मैं कह रहा हूँ कि अगर if max equal to equal to K हो जाए, किसी भी पॉइंट पे जो मैक्स है मेरा वो के साइज़ की विंडो के इक्वल हो जाए, तो इससे बड़ा तो हो ही नहीं सकता ना, इससे बड़ा तो करने की ज़रूरत ही नहीं है। तो यहाँ पे तुरंत ही रिटर्न मैक्स कर दो। किसी भी पॉइंट पे इस पूरी string को आइटरेट करते हुए किसी भी पॉइंट पे अगर के के इक्वल हो जाए मैक्स तो रिटर्न कर दो मैक्स, ठीक है। अगर वो के के इक्वल ना हो तो जो भी आए वो रिटर्न कर दो, जो भी आए वो रिटर्न कर दो, ठीक है। इतनी बात आप लोगों को समझ आ रही है। आप ये करना चाहो ना करना चाहो आपकी मर्जी है, but just to be on the safer side of saving some iterations मैंने ये कंडीशन लिख दी है, ठीक है जी। रन करके देख लेते हैं एक बार इसको। हो गया जी एक्सेप्ट, सबमिट करके देख लेते हैं। हो गया सबमिट, चलो बहुत बढ़िया।
हाँ जी, तो आई होप आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ आ गया होगा। आपको इसका कोड और एक डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन एडिटोरियल फॉर्म में हमारी वेबसाइट पे भी मिल जाएगा, तो आप उसको भी चेकआउट कर सकते हैं। बाकी वीडियो को लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए, थोड़ा उनका भी भला हो जाएगा, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। Till then, thank you for watching this video. Until next time, bye bye.